श्रीमद् वाल्मीकि रामायण के किष्किंधा कांड में चौसठवें सर्ग में समुद्र की विशालता देखकर विषाद में पड़े हुए वानरों को आश्वासन देकर अंगद का उनसे पृथक पृथक समुद्र लंघन के लिए उनकी शक्ति पूछना। घृतराज संपाति के इस प्रकार कहने पर सिंह के समान पराक्रमी सभी वानर बड़े प्रसन्न हुए और परस्पर मिलकर उछल उछल कर गर्जने लगे। संपाति की बातों से रावण के निवास स्थान तथा उनके भावी विनाश की सूचना मिली थी। उन्हें सुनकर हर्ष से भरे हुए वे सभी वानर सीता जी के दर्शन की इच्छा मन में लिए हुए समुद्र के तट पर आए। उस भयंकर पराक्रमी वानरों ने उस देश में पहुंचकर समुद्र को देखा जो इस विराट विश्व के संपूर्ण प्रतिबिंब की भांति स्थित था। दक्षिण समुद्र के उत्तर तट पर जाकर उन महाबली वानर वीरों ने डेरा डाला। वह समुद्र कहीं तो तरंगहीन एवं शांत होने के कारण सोया हुआ सा जान पड़ता था। अन्यत्र जहाँ थोड़ी थोड़ी लहरें उठ रही थी, वहाँ वह क्रीड़ा करता सा प्रतीत होता था। दूसरे स्थल में जहाँ उताल तरंगें उठती थी, वहाँ पर्वत के बराबर जल राशियों से आवृत दिखाई देता था। वह सारा समुद्र पाताल निवासी दानव राजों से व्याप्त था। उस रोमांचकारी महासागर को देखकर वे समस्त श्रेष्ठ वानर बड़े विषाद में पड़ गए। आकाश के समान दुर्लंघ्य समुद्र पर दृष्टिपात करके वे सब वानर अब कैसे करना चाहिए ऐसा कहते हुए एक साथ बैठकर चिंता करने लगे। उस महासागर का दर्शन करके सारी वानर सेना को विषाद में डूबे ही देखकर कर्म श्रेष्ठ अंगद उन भय आतुर वानरों को आश्वासन देते हुए बोले, वीरो, तुम्हें अपने मन को विषाद में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि विषाद में बहुत बड़ा दोष है। जैसे क्रोध में भरा हुआ सांप अपने पास आए हुए बालक को काट खाता है, उसी प्रकार विषाद पुरुष का नाश कर डालता है। जो प्रक्रम का अवसर आने पर विषादग्रस्त हो जाता है, उसके तेज का नाश हो जाता है। उस तेजोहीन पुरुष का पुरुषार्थ नहीं सिद्ध होता है। उस रात्रि के बीच जाने पर बड़े बड़े वानरों के साथ मिलकर अंगद ने पुनः विचार आरंभ किया। उस समय अंगद को घेर कर बैठे हुई वानरों की वह सेना इंद्र को घेर कर स्थित हुई देवताओं की विशाल वाहिनी की समान शोभा पाती थी। बालीपुत्र अंगद तथा पवन कुमार हनुमान जी को छोड़कर दूसरा कौन वीर उस वानर सेना को सुस्थिर रख सकता था? शूरवीरों का दमन करने वाले श्रीमान अंगद ने उन बड़े बूढ़ों वानरों का सम्मान करके उनसे ये अर्थयुक्त बात कही, सज्जनों, तुम लोगों में कौन ऐसा महातेजस्वी वीर है जो इस समय समुद्र को लांघ जाएगा और शत्रु दमन सुग्रीव को सत्य प्रतिज्ञ बनाएगा? कौन वीर वानर सौ योजन समुद्र को लांघ सकेगा और कौन सा समस्त यूथपतियों को महान भय से मुक्त कर देगा?
किसके प्रसाद से हम लोग सफल मनोरथ एवं सुखी होकर यहाँ से लौटेंगे और घर द्वार तथा स्त्री पुत्र का मुँह देख सकेंगे? किसके प्रसाद से हम लोग हर्ष उत्फुल्ल होकर श्री राम, महाबली लक्ष्मण तथा वानर वीर सुग्रीव के पास चल सकेंगे? यदि तुम लोगों में से कोई वानर वीर समुद्र को लांग जाने में समर्थ हो तो वह शीघ्र ही हमें यहाँ परम पवित्र अभेदान दे। अंगद की ये बात सुनकर कोई कुछ नहीं बोला। वह सारी वानर सेना वहाँ जड़वत स्थिर रही। तब वानर श्रेष्ठ अंगद ने पुनः उन सबसे कहा, बलवानों में श्रेष्ठ वानरो, तुम सब लोग दृढ़तापूर्वक पराक्रम प्रकट करने वाले हो। तुम्हारा जन्म कलंक रहित उत्तम कुलों में हुआ है। इसके लिए तुम्हारी बारंबार प्रशंसा हो चुकी है। श्रेष्ठ वानरो, तुम लोगों में से कभी किसी की भी गति कहीं नहीं रुकती। इसलिए समुद्र को लांघने में जिसकी जितनी शक्ति हो, वह उसे बताए। अंगद की ये बात सुनकर वे सभी श्रेष्ठ वानर लंबी छलांग मारने के संबंध में अपने अपने उत्साह का शक्ति का क्रमशः परिचय देने लगे। गज, गवाक्ष, गवे, शरभ, गंधमादन, मैंद, द्विविद, सुषेन और जामवान, इन सबने अपनी अपनी शक्ति का वर्णन किया। इनमें से गज ने कहा, मैं दस योजन की छलांग मार सकता हूँ। गवाक्ष बोले, मैं बीस योजन तक चला जाऊँगा। इसके बाद वहाँ शरभ नामक वानर ने उन कपिवरों से कहा, वानरों, मैं तीस योजन तक एक छलांग में चला जाऊँगा। तदंतर कपिवर ऋषभ ने उन वानरों से कहा, मैं चालीस योजन तक चला जाऊँगा, इसमें संशय नहीं है। तत्पश्चात महातेजस्वी गंधमादन ने उन वानर वीरों से कहा, इसमें संदेह नहीं कि मैं पचास योजन तक छलांग लगाऊँगा। इसके बाद वहाँ वानर वीर मैंद उन वानरों से बोले, मैं साठ योजन तक छलांग में कूद जाने का उत्साह रखता हूँ। तदंतर महातेजस्वी दिद बोले, मैं सत्तर योजन तक चला जाऊँगा, इसमें संदेह नहीं है। इसके बाद धैर्यशाली कपि श्रेष्ठ महातेजस्वी सुषेन बोले, मैं एक छलांग में अस्सी योजन तक जाने की प्रतिज्ञा करता हूँ। इस प्रकार कहने वाले सब वानरों का सम्मान करके ऋक्षराज जामवान जो सबसे बूढ़े थे बोले, पहले युवावस्था में मेरे अंदर भी दूर तक छलांग मारने की कुछ शक्ति थी। यद्यपि अब मैं उस अवस्था को पार कर चुका हूँ तो भी जिस कार्य के लिए वानर राज सुग्रीव तथा भगवान श्री राम दृढ़ निश्चय कर चुके हैं, उनकी मेरे द्वारा उपेक्षा नहीं की जा सकती। इससे मेरी जो गति है उसे आप लोग सुने। मैं एक छलांग में नब्बे योजन तक चला जाऊँगा, इसमें संशय नहीं है। ऐसा कहकर जामवान उन समस्त श्रेष्ठ वानरों से पुनः इस प्रकार बोले, पूर्व काल में मेरे अंदर इतनी ही दूर तक चलने की शक्ति नहीं थी। पहले राजा बलि के यज्ञ में सर्वव्यापी एवं सबके कारण भूत सनातन भगवान विष्णु जब तीन बार भूमि नापने के लिए अपने पैर बढ़ा रहे थे, उससे मैंने उनके उस विराट स्वरूप को थोड़े ही समय में परिक्रमा कर ली थी।
इस समय तो मैं बूढ़ा हो गया, अतः छलांग मारने की मेरी शक्ति बहुत कम हो गई है, किंतु युवावस्था मेरे भीतर वह महान बल था जिसकी कहीं तुलना नहीं है। आजकल तो मुझमें सतत चलने की इतनी ही शक्ति है, परंतु इतनी ही गति से समुद्र लंघन इस वर्तमान कार्य की सिद्धि नहीं हो सकती। तदंतर बुद्धिमान महाकपि अंगद ने उन समस्त जामवान का विशेष आदर करके ये उदारतापूर्ण बात कही, मैं इस महासागर के सौ योजन की विशाल दूरी को लांघ जाऊँगा, किंतु उधर से लौटने में मेरी ऐसी ही शक्ति रहेगी या नहीं, यह निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। इस बातचीत की कला में चतुर जामवान ने कपि श्रेष्ठ अंगद से कहा, रीछों और वानरों में शेष युवराज, तुम्हारी गमन शक्ति से हम लोग भली भांति परिचित हैं। भले ही तुम एक लाख योजन तक चले जाओ, तथापि तुम सबके स्वामी हो, अतः तुम्हें भेजना हमारे लिए उचित नहीं है। तुम लाखों योजन जाने और वहाँ से लौटने में समर्थ हो। कितनो तात, वानर शिरोमणि जो सबको भेजने वाले स्वामी हैं, वे किसी तरह आज्ञा पालक नहीं हो सकता। ये सब लोग तुम्हारे सेवक हैं, तुम इन्हीं में से किसी को भेजो। तुम कलत्र स्त्री की भांति रक्षणीय हो। जैसे नारी पति के हृदय की स्वामिनी होती है, उसी प्रकार तुम हमारे स्वामी के पद पर प्रतिष्ठित हो। परम तप स्वामी सेना के लिए स्त्री के समान संरक्षणीय होता है। यही लोक की मान्यता है। शत्रुदमन तात, तुम इस कार्य के मूल हो, अतः सदा कलत्र की भांति तुम्हारा पालन करना उचित है। कार्य के मूल की रक्षा करनी चाहिए, यही कार्य के तत्व को जानने वाले विद्वानों की नीति है, क्योंकि मूल के रहने पर भी सभी गुण सफल सिद्ध होते हैं। अतः सत्य पराक्रमी शत्रु दमन वीर, तुम्हें इस कार्य के साधन तथा बुद्धि और पराक्रम से संपन्न हेतु हो। कवि श्रेष्ठ, तुम्हारे तुम्हें हमारे गुरु और गुरुपुत्र हो। तुम्हारा आश्रय लेकर ही हम सब लोग कार्य साधन में समर्थ हो सकते हैं। जब परम बुद्धिमान जामवान पूर्वोक्त बात कह चुके, तब महाकपि बाली कुमार अंगद ने उन्हें इस प्रकार उत्तर दिया, यदि मैं नहीं जाऊँगा और दूसरा कोई भी श्रेष्ठ वानर जाने को तैयार नहीं होगा, तब फिर हम लोगों को निश्चित रूप से मरणांत उपवास ही करना चाहिए। बुद्धिमान वानर राज सुग्रीव के आदेश का पालन किए बिना यदि हम लोग किष्किंधा को लौट चलें तो वहाँ जाकर भी हमें अपने प्राणों की रक्षा का कोई उपाय नहीं दिखाई देता। वे हम पर कृपा करने और अत्यंत कुपित होकर हमें दंड देने में भी समर्थ हैं। उनकी आज्ञा का उल्लंघन करके जाने पर हमारा विनाश अवश्यम भावी है। अतः जिस उपाय से इस सीता दर्शन रूपी कार्य की सिद्धि में कोई रुकावट नहीं पड़े, उसका आप ही विचार करें, क्योंकि आपको सब बातों का अनुभव है। उस समय अंगद के ऐसा कहने पर वीर वानर शिरोमणि जामवान ने उनसे ये उत्तम बात कही, वीर, तुम्हारे इस कार्य में कोई किंचित भी त्रुटि नहीं आने पाएगी। अब मैं ऐसे वीर को प्रेरित कर रहा हूँ जो इस कार्य को सिद्ध कर सकेगा। ऐसा कहकर वानरों और भालुओं के वीर युद्धपति जामवान ने वानर सेना के श्रेष्ठ और हनुमान जी की ओर प्रेरित किया। जो एकांत में जाकर मौज में बैठे हुए थे, उन्हें किसी बात की चिंता नहीं थी और वे दूर तक की छलांग मारने वालों में सबसे श्रेष्ठ थे। छियासठवें सर्ग में लाखों वानरों की सेना को इस तरह विषाद में पड़ी देखकर जामवान ने हनुमान जी से कहा, वानर जगत के वीर तथा संपूर्ण शास्त्रवेताओं में श्रेष्ठ हनुमान, तुम एकांत में आकर चुपचाप क्यों बैठे हो? कुछ बोलते क्यों नहीं? हनुमान, तुम तो वानर राज सुग्रीव के समान पराक्रमी हो तथा तेज और बल में श्री राम और लक्ष्मण के तुल्य हो। कश्यप जी के महाबली पुत्र और समस्त पक्षियों में श्रेष्ठ जो विनतानंदन गरुड़ हैं, उन्हीं के समान तुम भी विख्यात शक्तिशाली एवं तीव्रगामी हो। महाबाहु पक्षीराज गरुड़ को मैंने समुद्र में कई बार देखा है, जब बड़े बड़े सर्पों को वहाँ से निकाल लाते हैं। उनके दोनों पंखों में जो बल है, वही बल, वही प्रक्रम तुम्हारी इन दोनों भुजाओं में भी है। इसलिए तुम्हारा वेग और विक्रम भी उनके से कम नहीं है। वानर शिरोमणि, तुम्हारा बल, बुद्धि, तेज और धैर्य भी समस्त प्राणियों में सबसे बढ़कर है। फिर तुम अपने आप को ही समुद्र लांघने के लिए क्यों नहीं तैयार करते? वीरवर, तुम्हारे प्रादुर्भाव की कथा इस प्रकार है। पुंजीक स्थला नाम से विख्यात जो अप्सरा है, वह समस्त अप्सराओं में अग्रगण्य है। तात, एक समय शाबाश वह कपि योनि में अवतीर्ण हुई। उस समय वह वानर राज महामनस्वी कुंजर की पुत्री इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाली थी। इस भूतल पर उसके रूप की समानता करने वाली दूसरी कोई स्त्री नहीं थी। वह तीनों लोकों में विख्यात थी, उसका नाम अंजना था। वह वानर राज केसरी की पत्नी हुई। एक दिन की बात है, रूप और यौवन से शोभित होने वाली अंजना मानवीय स्त्री का शीर धारण करके वर्षा काल के मेघ के भांति श्याम कांति वाले एक पर्वत शिखर पर विचर रही थी। उनके अंगों पर रेशमी साड़ी शोभा पाती थी। मैं फूलों के विचित्र आभूषणों से भूषित थी। उस विशाल लोचना बाला का सुंदर वस्त्र तो पीले रंग का था, किंतु उसके किनारे का रंग लाल था। वह पर्वत के शिखर पर खड़ी थी। उसी समय वायु देवता ने उनके उस वस्त्र को धीरे से हर लिया और कहा, यशस्विनी, तुम्हें बल प्रक्रम से संपन्न एवं बुद्धिमान पुत्र प्राप्त होगा। वे महान धैर्यवान, महातेजस्वी, महाबली, महाप्रक्रमी तथा लांगनी और छलांग मारने में मेरे समान होगा। महाकपे, वायुदेव के ऐसा कहने पर तुम्हारी माता प्रसन्न हो गई। महाबाहो, वानर श्रेष्ठ, फिर उन्होंने तुम्हें एक गुफा में जन्म दिया।
बाल्यावस्था में एक विशाल वन के भीतर एक दिन उदित हुए सूर्य को देखकर तुमने समझा कि यह भी कोई फल है। अतः उसे लेने के लिए तुम सहसा आकाश में उछल पड़े। महाकपे, तीन सौ योजन ऊँचे जाने के बाद सूर्य के तेज से आक्रांत होने पर भी तुम्हारे मन में खेद या चिंता नहीं हुई। कपि प्रवर, अंतरिक्ष में जाकर जब तुरंत ही तुम सूर्य के पास पहुँच गए, तब इंद्र ने कुपित होकर तुम्हारे ऊपर तेज से प्रकाशित वज्र का प्रहार किया। उस समय उदयगिरी के शिखर पर तुम्हारे ठोडी का बायां भाग वज्र की चोट से खंडित हो गया, तभी से तुम्हारा नाम हनुमान पड़ गया। तुम पर प्रहार किया गया है, ये देखकर गंधवाहक वायु देवता को बड़ा क्रोध हुआ। उन प्रभंजन देव ने तीनों लोकों में प्रवाहित होना छोड़ दिया। इससे संपूर्ण देवता घबरा गए, क्योंकि वायु के अवरुद्ध हो जाने से तीनों लोकों में खलबली मच गई थी। उस समय समस्त लोकपाल कुपित हुए वायु देव को मनाने लगे। सत्य प्रक्रमी तात, पवन देव के प्रसन्न होने पर ब्रह्मा जी ने तुम्हारे लिए ये वर दिया कि तुम सम्रांगण में किसी भी अस्त्र शस्त्र के द्वारा मारे नहीं जा सकोगे। प्रभु, वज्र के प्रहार से भी तुम्हें पीड़ित न देखकर शस्त्र निर्धारी इंद्र के मन में बड़ी प्रसन्नता हुई और उन्हें तुम्हारे लिए उत्तम वर दिया। मृत्यु तुम्हारी इच्छा के अधीन होगी, तुम जब चाहोगे तभी मर सकोगे, अन्यथा नहीं। इस प्रकार तुम केसरी के क्षेत्रज्ञ पुत्र हो, तुम्हारा पराक्रम शत्रु के लिए भयंकर है, तुम वायुदेव के औरस पुत्र हो, इसलिए तेज की दृष्टि से भी उन्हीं के समान हो। बस तुम पवन के पुत्र हो, अतः छलांग मारने में भी उन्हीं के तुल्य हो। हमारी प्राण शक्ति अब चली गई। इस समय तुम ही हम लोगों में दूसरे वानर राज की भांति चातुर्य एवं पुरुष से संपन्न हो। तात, भगवान वामन ने त्रिलोकी को नापने के लिए जब पैर बढ़ाया था, उससे मैंने पर्वत, वन और कानों सहित समूची पृथ्वी को 21 बार प्रदक्षिणा की थी। समुद्र मंथन के समय देवताओं की आज्ञा से हमने उन औषधियों का संचय किया था, जिनके द्वारा अमृत को मथ कर निकालना था। उन दिनों हम में महान बल था। अब तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरा प्रक्रम घट गया है, इसमें हम लोगों में तुम ही सब प्रकार के गुणों से संपन्न हो। अतः पराक्रमी वीर, तुम अपने असीम बल का विस्तार करो। छलांग मारने वालों में तुम सबसे श्रेष्ठ हो। ये सारी वानर सेना तुम्हारे बल पराक्रम को देखना चाहती है। वानर श्रेष्ठ हनुमान, उठो और इस महासागर को लांग जाओ, क्योंकि तुम्हारी गति सभी प्राणियों से बढ़कर है। हनुमान, समस्त वानर चिंता में पड़े हैं, तुम क्यों इनकी उपेक्षा करते हो? महान वेगशाली वीर, जैसे भगवान विष्णु ने त्रिलोकी को नापने के लिए तीन पग बढ़ाए थे, उसी प्रकार तुम भी अपने पैर बढ़ाओ। इस प्रकार वानरों और भारवों में श्रेष्ठ जामवान की प्रेरणा पाकर कपिवर पवन कुमार हनुमान को अपने महान वेग पर विश्वास हो आया।
उन्होंने वानर वीरों की उस सेना का हर्ष बढ़ाते हुए उस समय अपना विराट रूप प्रकट किया। सौ योजन के समुद्र को लांघने के लिए वानर श्रेष्ठ हनुमान जी को सहसा बढ़ते और वेग से परिपूर्ण होते देखकर सब वानर तुरंत शोक छोड़कर अत्यंत हर्ष से भर गए और महाबली हनुमान जी की स्तुति करते हुए ज़ोर ज़ोर से गर्जना करने लगे। वे उनके चारों ओर खड़े होकर प्रसन्न एवं चकित होकर उन्हें इस प्रकार देखने लगे जैसे उत्साह युक्त नारायण अवतार वामन जी को समस्त प्रजा ने देखा था। अपनी प्रशंसा सुनकर महाबली हनुमान ने शीर को और भी बढ़ाना आरंभ किया। साथ ही हर्ष के साथ अपनी पूछ को बारंबार घुमाकर अपने महान बल का स्मरण किया। बड़े बूढ़े वानर शिरोमणियों के मुख से अपनी प्रशंसा सुनते और तेज से परिपूर्ण होते हुए हनुमान जी का रूप उससे बड़ा ही उत्तम प्रतीत होता था। जैसे पर्वत की विस्तृत कंदरा में सिंह अंगड़ाई लेता है, उसी प्रकार वायु देवता के औरस पुत्र ने उस समय अपने शीर को अंगड़ाई से ले लेकर बढ़ाया। जम्भाई लेते समय बुद्धिमान हनुमान जी का दीप्तिमान मुख जलते हुए भांड तथा धूम रहित अग्नि के समान शोभा पा रहा था। वे वानरों के बीच से उठकर खड़े हो गए। उनके संपूर्ण शीर में रोमांच हुआ उस अवस्था में हनुमान जी ने बड़े बूढ़े वानरों को प्रणाम करके इस प्रकार कहा, आशाक आकाश में विचरने वाले वायु देवता बड़े बलवान हैं। उनकी शक्ति की कोई सीमा नहीं है। वे अग्निदेव के सखा हैं और अपने वेग से बड़े बड़े पर्वत और शिखरों को भी तोड़ डालते हैं। अत्यंत शीघ्र वेग से चलने वाले उन शीघ्रगामी महात्मा वायु का मैं औरस पुत्र हूँ और छलांग लगाने में उन्हीं के समान हूँ। कई सहस्त्र योजनों तक फैले हुए मेरु गिरी की, जो आकाश के बहुत बड़े भाग को ढके हुए हैं और उसमें रेखा खींचा सा जान पड़ता है, मैं बिना विश्राम लिए सहस्त्रों बार परिक्रमा कर सकता हूँ। अपनी भुजाओं के वेग से समुद्र को विशुद्ध करके उसके जल से मैं पर्वत, नदी और जलाशयों सहित संपूर्ण जगत को आप्लावित कर सकता हूँ। वरुण का निवास स्थान ये महासागर मेरी जांगों और पिंडरियों के वेग से विशुद्ध हो उठेगा और इसके भीतर रहने वाले बड़े बड़े ग्रह ऊपर आ जाएँगे। समस्त पक्षी जिनकी सेवा करते हैं वे सर्व सर्प भोजी विनतानंदन गरुड़ आकाश में उड़ते हों तो भी मैं हज़ारों बार उनके चारों ओर घूम सकता हूँ। श्रेष्ठ वानरो, उदयाचल से चलकर अपने तेज से प्रज्वलित होते हुए सूर्य देव को मैं अस्त होने से पहले ही छू सकता हूँ। और वहाँ से पृथ्वी पर आकर यहाँ पैर रखे बिना ही पुनः उनके पास बड़े भयंकर वेग से जा सकता हूँ।
आकाशचारी समस्त ग्रह, नक्षत्र आदि को लांघकर आगे बढ़ जाने का उत्साह रखता हूँ। मैं चाहूँ तो समुद्र को सोख लूँगा, पृथ्वी को विदीर्ण कर दूँगा, कूद कूद कर परतों को चूर चूर कर डालूँगा, क्योंकि मैं दूर तक की छलांग मारने वाला वानर हूँ। महान वेग से महासागर को फांता हुआ मैं अवश्य उनके पास पहुँच जाऊँगा। आज आकाश में वेग पूर्वक जाते समय लताओं और वृक्षों के नाना प्रकार के फूल मेरे साथ साथ उठते जाएँगे। बहुत से फूल बिखरे होने के कारण मेरा मार्ग आकाश में अनेक नक्षत्र पुंजों से शोभित स्वाति मार्ग के समान प्रतीत होगा। वानरो, आज समस्त प्राणी मुझे भयंकर आकाश में सीधे जाते हुए, ऊपर उछलते हुए और नीचे उतरते हुए देखेंगे। कपिवरो, तुम देखोगे मैं महागिरी मेरु के समान विशाल शरीर धारण करके सर को ढकता और आकाश को निगलता हुआ सा आगे बढ़ूँगा। बादलों को छिन्न भेद कर डालूँगा, परतों को हिला दूँगा और एक चित्त होकर छलांग मारकर आगे बढ़ने पर समुद्र को भी सुखा दूँगा। विंतानंदर गरुड़ में, मुझमें तथा वायु देवता में ही समुद्र को लांग जाने की शक्ति है। पक्षीराज गरुड़ अथवा महाबली वायु देवता के सिवा और किसी प्राणी को मैं ऐसा नहीं देखता जो यहाँ से छलांग मारने पर मेरे साथ जा सके। मेघ से उत्पन्न हुई विद्युत की भांति में पलक मारते मारते सहसा निराधार आकाश में उड़ जाऊँगा। समुद्र को लांघते समय मेरा वही रूप प्रकट होगा जो तीनों पगों को बढ़ाते समय वामन रूपधारी भगवान विष्णु का हुआ था। वानरो, मैं बुद्धि से जैसा देखता था या सोचता हूँ, मेरे मन की चेष्टा भी उसके अनुरूप ही होती है। मुझे निश्चय जान पड़ता है कि विधेय कुमारी का दर्शन करूँगा। अतः तुम लोग खुशियाँ मनाओ। मैं वेग में वायु देवता तथा गरुड़ के समान हूँ। मेरा तो ऐसा विश्वास है कि इस समय मैं दस हज़ार योजन तक जा सकता हूँ। वज्रधारी इंद्र अथवा संभव ब्रह्मा जी के हाथ से भी मैं बलपूर्वक अमृत छीन कर सहसा यहाँ ला सकता हूँ। समूची लंका को भी भूमि से उखाड़ कर हाथ पर उठाए चल सकता हूँ, ऐसा मेरा विश्वास है। अमित तेजस्वी वानर श्री हनुमान जी जब इस प्रकार गर्जना कर रहे थे, उसमें संपूर्ण वानर अत्यंत हर्ष में भरकर चकित भाव से उनकी ओर देख रहे थे। हनुमान जी की बातें भाई बंधुओं के शोक को नष्ट करने वाली थी। उन्हें सुनकर वानर सेनापति जामवान को बड़ी प्रसन्नता हुई। वे बोले, वीर, केसरी के सुपुत्र, वेगशाली पवन कुमार, तात, तुमने अपने बंधुओं का महान शोक नष्ट कर दिया। यहाँ आए हुए सभी श्रेष्ठ वानर तुम्हारे कल्याण की कामना करते हैं। अब ये कार्य की सिद्धि के उद्देश्य से एकाग्रचित होकर तुम्हारे लिए मंगल कृत्य, सस्ती वाचन आदि का अनुष्ठान करेंगे। ऋषियों के प्रसाद, वृद्ध वानरों की अनुमति तथा गुरुजनों की कृपा से तुम इस महासागर के पार हो जाओगे।
जब तक तुम लौट कर यहाँ आओगे, तब तक हम तुम्हारी प्रतीक्षा में एक पैर से खड़े रहेंगे, क्योंकि हम सब वानरों का जीवन तुम्हारे ही अधीन है। तदंतर कवि श्रेष्ठ हनुमान ने उन वनवासी वानरों से कहा, जब मैं यहाँ से छलांग मारूँगा, उस समय संसार में कोई भी मेरे वेग को धारण नहीं कर सकेगा। शिलाओं के समूह से शोभा पाने वाले केवल इस महेंद्र पर्वत के शिखर ही ऊँचे ऊँचे और स्थिर हैं, जिन पर नाना प्रकार के वृक्ष फैले हुए हैं तथा गैरिक आदि धातुओं के समुदाय शोभा दे रहे हैं। इन महेंद्र शिखरों पर ही वेग पूरक पैर रखकर मैं यहाँ से छलांग मारूँगा। यहाँ से सौ योजन के लिए छलांग मारते समय महेंद्र पर्वत के ये महान शिखर ही मेरे वेग को धारण कर सकेंगे। यूँ कहकर वायु के समान महापरक्रमी शत्रु मर्दन पवन कुमार हनुमान जी पर्वतों में श्रेष्ठ महेंद्र पर चढ़ गए। वे पर्वत नाना प्रकार के पुण्य पुष्प युक्त वृक्षों से भरा हुआ था। वन्य पशु वहाँ की हरी हरी घास चर रहे थे। लताओं और फूलों से वह सघन जान पड़ता था और वहाँ के वृक्षों में सदा ही फल फूल लगे रहते थे। महेंद्र पर्वत के वनों में सिंह और बाघ भी निवास करते थे। मतवाले गजराज विचरते थे। मदमत पक्षियों के समूह सदा कलरव किया करते थे तथा जल के स्तोत्रों और झरनों से वह पर्वत व्याप्त दिखाई देता था। बड़े बड़े शिखरों से ऊँचे प्रतीत होने वाले महेंद्र पर्वत पर आरूढ़ होकर इंद्र तुल्य पराक्रमी महाबली कपि श्रेष्ठ हनुमान वहाँ इधर उधर टहलने लगे। महाकाय हनुमान जी के दोनों पैरों से दबा हुआ वह महान पर्वत सिंह से अंकरात हुए महान मदमत गजराज की भांति चीत्कार सा करने लगा। वहाँ रहने वाले प्राणियों का शब्द ही मानो उसका अर्थ चीत्कार था। उनके शिला समूह इधर उधर बिखर गए। उससे नए नए झरने फूट निकले। वहाँ रहने वाले मृग और हाथी भय से थर्रा उठे और बड़े बड़े वृक्ष झोंके खाकर झूमने लगे। मधुपान के संसर्ग से उद्यत चित्त वाले अनेका अनेक गंधर्वों के जोड़े, विद्याधरों के समुदाय और उड़ते हुए पक्षी भी उस पर्वत के विशाल शिखरों को फोड़कर जाने लगे। बड़े बड़े सर्प बिलों में छिप गए तथा उस पर्वत के शिखरों से बड़ी बड़ी शिलाएँ टूट टूट कर गिरने लगी। इस प्रकार वह महान पर्वत बड़ी दुरवस्था में पड़ गया। बिलों से अपने आधे शरीर को बाहर निकालकर लंबी सांस खींचते हुए सर्पों से उपलक्षित होने वाला वह महान पर्वत उस समय अनेकानेक पताकाओं से अलंकृत सा प्रतीत होता था। भय से घबराए हुए ऋषि मुनि भी उस पर्वत को छोड़ने लगे, जैसे विशाल दुर्गम वन में अपने साथियों से बिछड़ा हुआ एक राही भारी विपत्ति में फंस जाता है। यही दशा उस महान पर्वत महेंद्र की हो रही थी।
शत्रु वीरों का संहार करने वाले वानर सेना के श्रेष्ठ वीर वेगशाली महामनस्वी महाअनुभाव हनुमान जी का मन वेग पूर्वक छलांग मारने की योजना में लगा हुआ था। उन्हें चित्त को एकाग्र करके मन ही मन लंका का स्मरण किया। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के किष्किंधा कांड में षष्ठवां सर्ग पूर्ण हुआ। किष्किंधा कांड समाप्त।